नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय डिक्टेशन जो बोली जाएगी उसकी सभी डिफ़िकल्ट आउटलाइन हमने यहाँ पर लिख दी है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अपनी कॉपी में लिख भी सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल सकें। संपादकीय डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट की गति से स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। पाँच राज्यों के विधानसभा चुनावों के मद्देनज़र डीजल, पेट्रोल, घरेलू गैस और सीएनजी की कीमतों में बढ़ोतरी रोक दी गई थी। इसलिए कयास लगाए जा रहे थे कि चुनाव नतीजों की घोषणा के बाद इनकी कीमतों में भारी उछाल आएगा। हालाँकि तेल कंपनियों ने एकदम से बढ़ोतरी नहीं की है, मगर करीब साढ़े तीन महीने बाद फिर से कीमतें बढ़नी शुरू हो गई हैं। कुछ दिनों पहले सीएनजी की कीमत 50 पैसे प्रति किलोग्राम बढ़ाई गई। डीजल की थोक बिक्री में 25 रुपये लीटर की बढ़ोतरी की गई। अब खुदरा कीमतों में करीब 80 पैसे की बढ़ोतरी की गई है। इसी तरह पेट्रोल की कीमतें भी करीब 80 पैसे बढ़ी हैं। घरेलू गैस के सिलेंडर पर 50 रुपये की बढ़ोतरी की गई है। इन कीमतों में इजाफा स्वाभाविक रूप से अपेक्षित था, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतें 130 डॉलर के आसपास पहुँच गई, जो अब तक की सर्वाधिक है। उधर रूस और यूक्रेन के बीच चल रहे युद्ध की वजह से भारत के तेल आयात पर संकट गहरा गया है। विधानसभा चुनावों से पहले केंद्र और कुछ राज्य सरकारों ने उत्पाद शुल्क में कटौती करके कीमतों को काबू में लाने का प्रयास किया था।
मगर यह मूल समस्या का स्थायी हल नहीं माना जा रहा था। पिछले तीन महीने से तेल के दामों की समीक्षा रुकी रहने की वजह से तेल कंपनियों पर वित्तीय बोझ पड़ रहा था। इस दौरान उन पर काफ़ी बोझ बढ़ चुका है। उनकी भरपाई कीमतों में बढ़ोतरी के ज़रिए ही संभव है, मगर सरकार ने थोक बिक्री के ज़रिए इसे साधना उचित समझा है, जिसके चलते एक प्रकार की विसंगति पैदा हो गई है। इस तरह औद्योगिक उत्पादन का खर्च और वस्तुओं की कीमतें बढ़ने की संभावना पैदा हो गई हैं। इन सब में उपभोक्ता पर सबसे अधिक मार घरेलू गैस की कीमतें बढ़ने से पड़ रही हैं। सामान्य नागरिकों को अपने वाहन आदि के लिए तेल बेशक ना खरीदना पड़ता हो, पर ईंधन के लिए गैस सिलेंडर का रोज़मर्रा इस्तेमाल करना पड़ता है। अब सिलेंडर की कीमत एक हज़ार रुपये के आसपास पहुंच गई है। केंद्र ने उज्ज्वला योजना के तहत गरीब परिवारों को मुफ्त सिलेंडर देने की उपलब्धि लंबे समय तक गिनाई थी, मगर वह सिलेंडर अब लोगों के गले की फांस बन चुका है। ना तो वे उसे छोड़कर पारंपरिक ईंधन का विकल्प चुन पा रहे हैं और ना उसमें गैस भराने का पैसा जुटा पा रहे हैं। स्टॉप। दोस्तों, आपको हमारी डिक्टेशन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर दें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।